Good morning class ten. आज हम लोग ऑनलाइन क्लास में सबसे पहले इलेक्ट्रिसिटी के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो हम मैंने ये ऑनलाइन पीडीएफ डाला है, पहले उसको हम लोग डिस्कस कर लें, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो चैप्टर वन इलेक्ट्रिसिटी, जिसमें हम लोग आगे जानते हैं इसके बारे में। इलेक्ट्रिसिटी सबसे पहले इसमें एटम्स के बारे में है। In any atoms number of electrons is equal to number of protons. और हम लोग जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन जो होता है वो न्यूक्लियस के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में रिवॉल्व करता है और न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है। प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज, न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं। और इलेक्ट्रॉन जो है ये डिफरेंट ऑर्बिट में है, इस पर निगेटिव चार्ज है। तो कोई भी एटम है, एक इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, और एक प्रोटॉन पे जो चार्ज होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. दोनों का मैग्नीट्यूड सेम, बट इलेक्ट्रॉन पे निगेटिव चार्ज और प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज, और दोनों का नंबर सेम होने के कारण यहाँ पे ये एटम्स जो हैं हमारा इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। अब उसके आगे बढ़ते हैं electric charge. It is defined, जैसा कि मैंने पीडीएफ में बताया है, it is defined as the physical properties of matter that causes it to experience a force when placed in either electric field और मैग्नेटिक फील्ड। इलेक्ट्रिक चार्ज किसी भी मैटर का वो कंडीशन है जो इसको ये प्रॉपर्टी प्रदान करता है, जो ये प्रॉपर्टी देता है कि जब आप इलेक्ट्रिक चार्ज को किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में रखोगे या किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखोगे तो वो फील्ड जो है इस पे फोर्स लगाएँगे। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है और ये मैग्नेटिक फील्ड क्या है। तो सपोज कीजिए कि कोई एक क्यू अमाउंट का पॉजिटिव चार्ज हम कहीं पे रख दिए, तो क्या होता है ना कि इस चार्ज के चारों तरफ एक एरिया है, जिस पे अगर इस एरिया में कोई दूसरा चार्ज आएगा तो ये जो है चार्ज उस पे फोर्स लगाएगा। ये फोर्स दो तरीके का होता है, एक अट्रैक्शन फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और दूसरा फोर्स ऑफ रिपल्सन या attractive force and repulsive force. और ये जो फोर्स लगता है इलेक्ट्रिक फील्ड में किसी चार्ज पे, किसी चार्ज के द्वारा, इसको कहते हैं हम लोग इलेक्ट्रिक फोर्स, जो दो तरीके का होता है। हम लोग जानते हैं कि पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज दोनों के बीच में अट्रैक्शन फोर्स लगता है, और पॉजिटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज दोनों के बीच में रिपल्सन फोर्स लगता है। Same charges repel each other and opposite charges attract each other. कोई भी चार्ज हो कहीं पे अगर रख दिया जाए, जैसे ये चार्ज है हमने यहाँ पे रख दिया है, तो ये अपने आसपास कुछ रीजन में एक फील्ड क्रिएट किए हुए हैं और उस फील्ड को कहते हैं हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड। जैसा कि मैंने बताया कि ये क्यू अमाउंट का चार्ज यहाँ पे रखा हुआ है और ये अपने आसपास एक फील्ड क्रिएट किया है। मान लेते हैं कि ये क्यू वन है और कोई दूसरा चार्ज जो है यहाँ पे हम ला रहे हैं जिसका वैल्यू है क्यू टू। तो जब ये चार्ज इस चार्ज के द्वारा जनरेटेड इलेक्ट्रिक फील्ड में आएगा तो ये चार्ज जो है इस पे एक फोर्स क्रिएट करेगा, जिसको हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रिक फोर्स। ये फोर्स दो तरीके का होता है, force of attraction and force of repulsion. अगर ये पॉजिटिव चार्ज है और ये जो क्यू टू है इसका नेचर पॉजिटिव है तो ये चार्ज जो है इसको रिपेल करने की कोशिश करेगा, और अगर ये क्यू टू निगेटिव चार्ज है तो इसको जो है ये चार्ज अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा। और इस इलेक्ट्रिक फोर्स को कहते हैं कूलम्ब्स फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, और इसका वैल्यू होता है अगर हम निकालें one by four pi epsilon naught Q one Q two divided by R square. इसको हम लोग आगे पढ़ेंगे आगे हायर क्लासेस में। तो इसके इस हिसाब से हम लोग देखते हैं कि ये जो इलेक्ट्रिक फोर्स हैं ये चार्ज के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और दोनों के बीच के डिस्टेंस के स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अगर दोनों के बीच का यहाँ डिस्टेंस are हो तो ये दोनों के बीच के डिस्टेंस के स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, यानी अगर चार्ज का अमाउंट बढ़ेगा तो फोर्स बढ़ेगा और दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो बढ़ेगा तो फोर्स घटेगा। अगर डिस्टेंस हम टू टाइम्स बढ़ा देते हैं तो फोर्स जो है फोर टाइम्स डिक्रीज कर जाएगा, और डिस्टेंस जो है टू टाइम्स हम रिड्यूस कर देते हैं तो फोर्स जो है फोर टाइम्स इंक्रीज कर जाएगा। इसको हम लोग बाद में आगे हायर क्लासेस में डिटेल में पढ़ेंगे।
अब आते हैं अपने टॉपिक पे, अपने सिलेबस के हिसाब से। चार्ज का एसआई यूनिट जो है वो कूलम्ब होता है। और चार्ज जो है यहाँ हमारा दो तरीके का होता है, एक पॉजिटिव चार्ज और दूसरा निगेटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि एटम्स इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल हैं, तो किसी भी एटम, जैसे सपोज करते हैं कि सोडियम का एक एटम है, हम जानते हैं कि सोडियम का एटॉमिक नंबर 11 है, मतलब इसमें इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो 11 हैं और प्रोटॉन्स भी 11 है। प्रोटॉन यहाँ 11 न्यूक्लियस में है और इलेक्ट्रॉन जो है इस न्यूक्लियस के चारों तरफ डिफरेंट ऑर्बिट में मूव रिवॉल्व कर रहे हैं। 11 इलेक्ट्रॉन्स ये सब डिफरेंट ऑर्बिट्स में मूव कर रहे हैं। पहला ऑर्बिट में अगर सोडियम की हम बात करें तो पहला ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरा ऑर्बिट में एट इलेक्ट्रॉन और लास्ट ऑर्बिट में एक इलेक्ट्रॉन। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर हम लोग लिखें तो दो, आठ और एक। अगर सोडियम एटम से एक इलेक्ट्रॉन निकाल लिया जाए, सोडियम एटम से सोडियम एटम से एक इलेक्ट्रॉन निकाल लिया जाए तो इलेक्ट्रॉन का नंबर जो बच जाता है वो दस हो जाता है और प्रोटॉन तो न्यूक्लियस में है जो 11 है। अब इसके पास नेट पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा हो जाएगा और नेट निगेटिव चार्ज जो है कम हो जाएगा। तो हम कहेंगे कि सोडियम जो है पॉजिटिवली चार्ज हो गया, यानी सोडियम एटम पे प्लस वन चार्ज आ जाएगा। उसी तरह क्लोरीन एटम है, अगर क्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन दे दिए तो इस पर एक निगेटिव चार्ज आ जाएगा और हम कहेंगे कि ये निगेटिवली चार्ज्ड हो गया। क्लोरीन जो है निगेटिवली चार्ज्ड और निगेटिवली चार्ज हो गया। तो अगर इलेक्ट्रॉन किसी एटम से रिमूव कर दिया जाए, निकाल लिया जाए, तो हम उस एटम को कहते हैं कि वो निगेटिवली, उस एटम को कहते हैं कि वो पॉजिटिवली चार्ज एटम हो गया। और किसी एटम में हम इलेक्ट्रॉन दे देते हैं उसको, जब कोई एटम इलेक्ट्रॉन गेन कर लेता है तो हम कहते हैं कि उसके पास नेट निगेटिव चार्ज ज़्यादा हो जाए, हो गया और वो निगेटिवली चार्ज बॉडी हो गया। दो तरीके का चार्ज है हमारे पास, positive charge and negative charge.
अब हम लोग यहाँ देखते हैं like charges repel each other, positive positive, जैसे पॉजिटिव चार्ज है यहाँ पे Q1 और Q2 जो है यहाँ पे ये भी पॉजिटिव चार्ज हैं, तो दोनों के बीच में रिपल्सन काम करेगा, दोनों एक दूसरे को रिपेल करेगा। और Q1 अगर पॉजिटिव है और Q2 अगर निगेटिव है तो दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा और यहाँ ये एक दूसरे को रिपेल करेगा, सेम चार्जेस और अपोजिट चार्जेस एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा। वहीं पर है यहाँ पे हमारा। आगे बढ़ते हैं मैग्नेटिक फील्ड। जैसा कि हम लोगों ने पहले देखा इलेक्ट्रिक फील्ड, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड ये किसी भी, it is the space surrounding a charge in which another charge experience a force either attraction और रिपल्सन। ये किसी भी चार्ज के चारों तरफ का वो क्षेत्र जिसमें कोई दूसरा चार्ज एक फोर्स एक्सपीरियंस करे, चाहे वो अट्रैक्शन फोर्स चाहे वो रिपल्सन फोर्स। मैग्नेटिक फील्ड किसी भी मैग्नेट के चारों तरफ का वो क्षेत्र जिसमें कोई दूसरा मैग्नेट अपने ऊपर एक फोर्स एक्सपीरियंस करे या कोई मैग्नेटिक मटेरियल, जैसे मैग्नेटिक मटेरियल है आयरन, कोबाल्ट और निकल। अगर यहाँ पे हम एक मैग्नेट को रखते हैं, हम लोग नेक्स्ट टॉप चैप्टर में मैग्नेटिक फील्ड के बारे में पढ़ेंगे, तो इसके आसपास, इस मैग्नेट के आसपास एक फील्ड क्रिएट हो जाता है, ये एक फील्ड क्रिएट हो जाता है, इसको कहते हैं मैग्नेटिक फील्ड। कोई भी मैग्नेट को हम कहीं पे रख देते हैं तो उसके आसपास का वो क्षेत्र जिसमें कोई दूसरा मैग्नेट, अब इस क्षेत्र में, इस एरिया में, इस स्पेस में, इस मैग्नेट के चारों तरफ इस स्पेस में यहाँ नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है। अगर इस स्पेस में, इस मैग्नेट के चारों तरफ कोई दूसरा मैग्नेट हम ले जाएंगे, जैसे कि यहाँ नॉर्थ है या साउथ है, या कोई और मैग्नेट हम ले लें जिसका साउथ पोल यहाँ है और नॉर्थ पोल यहाँ है, तो ये मैग्नेट इस मैग्नेट पे या इस मैग्नेट पे एक फोर्स लगाएगा। यहाँ भी ये फोर्स दो तरीके का होगा, अट्रैक्शन फोर्स और रिपल्सन फोर्स। इसको कहते हैं पोल। ये नॉर्थ पोल है और साउथ पोल है। एक मैग्नेट में हमेशा दो पोल होंगे, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। इस मैग्नेट को कितना भी छोटा कर दिया जाए, कितना भी इसका स्मॉल पार्टिकल लिया जाए, उसमें दो पोल होंगे ही, एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल।
तो नॉर्थ नॉर्थ रिपेल करेगा, उसी तरह साउथ साउथ रिपेल करेगा, नॉर्थ साउथ अट्रैक्शन होगा या साउथ नॉर्थ अट्रैक्शन होगा। तो मैग्नेट अपने आसपास का उस एरिया जिसमें कोई दूसरा मैग्नेट जाए तो ये मैग्नेट इस पर फोर्स लगाए, या इस में कोई हम लोग आयरन, कोबाल्ट और निकल में से कोई मटेरियल रखें तो ये मैग्नेट जो है इस पर फोर्स लगाए। इसको कहते हैं मैग्नेटिक मटेरियल, आयरन, कोबाल्ट और निकल, इसको कहते हैं मैग्नेटिक मटेरियल। तो यहाँ पर है हमारा definition, the space surrounding a magnet in which another magnet और मैग्नेटिक मटेरियल जो आयरन, कोबाल्ट, निकल है, experiences a force called magnetic field. A magnet has two pole, north pole and south pole. जैसा कि मैंने बताया, north pole repel each other and south pole, north north ये जो लाइक पोल्स हैं repel each other and unlike poles attract each other. North north repel करेगा, उसी तरह साउथ साउथ रिपेल करेगा, नॉर्थ साउथ अट्रैक्शन होगा, उसी तरह साउथ नॉर्थ अट्रैक्शन होगा। अब हम लोग अपने मेन टॉपिक पे आते हैं जो है इलेक्ट्रिसिटी, जो इस चैप्टर का नाम है। तो physics, जैसा कि हम लोग physics के अंदर ये पढ़ रहे हैं, जैसा हम लोग जानते हैं कि physics क्या है, नेचर और नेचर से रिलेटेड फेनोमेनन के स्टडी को हम लोग कहते हैं physics. The study of nature and natural phenomenon is known as physics. इसमें डिफरेंट ब्रांच हैं, उसी तरह एक इलेक्ट्रिसिटी ब्रांच है। The branch of physics in which we study about the flow of charges, direction of flow and the effect of flow of charges is known as electricity. इस इलेक्ट्रिसिटी में हम लोग physics का वो ब्रांच जिसमें हम लोग चार्ज फ्लो के बारे में पढ़ेंगे, उस चार्ज फ्लो का डायरेक्शन क्या है उसके बारे में पढ़ेंगे, और जब चार्ज फ्लो करता है तो उस चार्ज के फ्लो के कारण उसके, उसके, उसके फ्लो के कारण क्या इफ़ेक्ट मिलता है, जिस मटेरियल से फ्लो करेगा तो उस पर वो क्या इफ़ेक्ट डालेगा, उसके बारे में हम लोग इस ब्रांच में पढ़ते हैं। चार्जेस के फ्लो के बारे में, डायरेक्शन ऑफ फ्लो के बारे में and the effect of flow of charges. Charge जब फ्लो करेगा तो उसका क्या इफ़ेक्ट होगा उसके बारे में हम लोग इस physics के इस ब्रांच में पढ़ेंगे। It is a, ये जो इलेक्ट्रिसिटी है, it is a form of energy. जैसा कि हम लोग जानते हैं इलेक्ट्रिसिटी भी एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है, और एक कैसा एनर्जी है, इसमें कौन सा एनर्जी होता है, तो जिसको कहते हैं हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी। और एनर्जी आता कहाँ से है, तो ये चार्ज जब मूवमेंट करता है, जब चार्ज मोशन में आता है, जिसको हम लोग इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं, उस चार्ज के मोशन के कारण जो इलेक्ट्रिस जो एनर्जी रिलेटेड होता है उसी को हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी कहते हैं। मतलब इलेक्ट्रिसिटी को हम लोग एक ऐसा भी एनर्जी कह सकते हैं कि एक उस एनर्जी का फॉर्म है जो चार्जेस के मूवमेंट से पैदा होता है। Thank you. अब हम लोग जो नेक्स्ट पीडीएफ है उसके बारे में स्टडी करेंगे।